हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope कि बहुत अच्छे होंगे। तो इस video में हम कक्षा 10 का प्रश्नावली 15.1 का क्वेश्चन नंबर 21 को सॉल्व करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 21 में हमसे क्या कहा गया है, 144 बॉल पेनों के एक समूह में 20 बॉल पेन खराब हैं और शेष अच्छे हैं। आप वही पेन खरीदना चाहेंगे जो अच्छा हो, परंतु खराब पेन आप खरीदना नहीं चाहेंगे। दुकानदार इन पेनों में से यादृच्छा एक पेन निकालकर आपको देता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि फर्स्ट पार्ट में पूछा है कि आप वह पेन खरीदेंगे और सेकंड में पूछा है कि आप वह पेन नहीं खरीदेंगे। तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम। सबसे पहले हम डिटेल्स लिख लेते हैं। तो हमें क्वेश्चन में टोटल 144 बॉल पेन दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको हम लिख लेते हैं कि कुल पेन, तो कुल कितने पेन हैं, 144। अब इसके अलावा हमसे कहा गया है कि 20 बॉल पेन खराब हैं, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं खराब पेन। तो खराब पेन कितने हैं, 20। अब देखिए कुल पेन 144 हैं, जिसमें से खराब पेन 20 हैं, तो बाकी जो होंगे वो अच्छे पेन होंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि अच्छे पेन कितने होंगे। तो 144 में से 20 को घटा देंगे तो ये बचेगा 124, यानी कि हमारे पास 124 अच्छे पेन है। अब हम फर्स्ट पार्ट को करते हैं। तो फर्स्ट पार्ट में पूछा है कि आप वह पेन खरीदेंगे, यानी कि हमसे इसकी प्रायिकता पूछा है कि हम वह पेन खरीदेंगे, इसकी प्रायिकता क्या होगी। वह पेन का मतलब है कि अच्छा पेन, क्योंकि जाहिर सी बात है कि हम अच्छा ही पेन खरीदेंगे, तो हमें अच्छे पेन की प्रायिकता बताना है। तो यहाँ पर लिखेंगे प्रायिकता यानी probability, किसकी प्रायिकता बताना है हमें, पेन खरीदेंगे इसी की प्रायिकता हमें बताना है, यानी कि हम वह पेन खरीदेंगे यानी कि अच्छा पेन खरीदेंगे, इसकी प्रायिकता क्या होगी। तो देखिए पेन खरीदेंगे यानी कि अच्छा पेन खरीदेंगे, तो अच्छा पेन कुल कितने हैं, 124 है, तो इसीलिए अनुकूल परिणाम हमारा 124 हो जाएगा और बटे में हम लिखते हैं कुल परिणाम। तो कुल परिणाम यानी कि कुल पेन, तो कुल पेन 144 हैं, तो इसीलिए हमारा कुल परिणाम 144 हो जाएगा। अब ये दोनों हमारे कटेंगे, सबसे पहले दो के पहाड़े से काट देते हैं। ये हमारा दो के पहाड़े से बासठ बार में कटेगा और ये दो के पहाड़े से बहत्तर बार में। अब ये दोबारा से दो के पहाड़े से कटेंगे, ये इकतीस बार में और ये छत्तीस बार में, यानी कि हमारा इकतीस बटे में छत्तीस आ रहा है। तो हम वह पेन खरीदेंगे, इसकी प्रायिकता इकतीस बटे छत्तीस हो जाएगी, यानी कि यही हमारा आंसर हो जाएगा।
ठीक है, अब देखिए सेकंड पार्ट को करते हैं। तो सेकंड पार्ट में हमसे पूछा है कि आप वह पेन नहीं खरीदेंगे, यानी कि हम वह पेन नहीं खरीदेंगे। वह पेन नहीं खरीदेंगे इसका मतलब क्या है कि हम खराब पेन नहीं खरीदेंगे। ठीक है, तो खराब पेन की प्रायिकता हमें बताना है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम प्रायिकता यानी probability किसका बताना है हमें, पेन नहीं खरीदेंगे इसकी प्रायिकता बताना है। ठीक है, तो देखिए पेन नहीं खरीदेंगे तो हम कौन सी पेन नहीं खरीदेंगे, खराब पेन। तो खराब पेन कितने हैं, 20, तो इसीलिए अनुकूल परिणाम 20 हो जाएगा और बटे में लिखते हैं कुल परिणाम, तो कुल हमारा 144 पेन है। अब ये दोनों कटेंगे, दो के पहाड़े से दो दहा बीस और ये दो के पहाड़े से हमारा बहत्तर बार में कटेगा, फिर से दो के पहाड़े से पाँच बार में और ये छत्तीस बार में, तो हमारा पाँच बटे में छत्तीस यही प्रायिकता है, वह पेन नहीं खरीदेंगे इसकी। ठीक है, तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर 21 का सॉल्यूशन कंप्लीट हुआ। आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया है। तो अगर आपको video अच्छा लगा है तो video को लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साइड में जब बेल आइकन आता है तो उसको भी ऑल पे क्लिक कर लेना, ताकि नेक्स्ट video जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। धन्यवाद।